क्या आप भी इंतजार कर रहे हैं कि आपका आर्टिकल गूगल में कब रैंक करेगा? आपने बहुत मेहनत करी है और आपको पूरी उम्मीद है कि वो गूगल के अंदर जल्दी से जल्दी रैंक करेगा, पर हो सकता है फ्रेंड्स आपने कुछ पॉइंट्स मिस कर दिए। फॉर एग्जाम्पल, आपने पैसिव वॉइस को एक्टिव वॉइस में कैसे कन्वर्ट करना है, आपके पूरे आर्टिकल्स में से हो सकता है 3-4 लाइंस ऐसी है जो रीड करनी बहुत मुश्किल है और गूगल इन सब चीज़ों को नोटिस करता है। और ऐसा हो सकता है फ्रेंड्स उसके अंदर ग्रामर मिस्टेक हो, प्लेगरिज्म आपका ज़्यादा हो। यही सारी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन आज मैं बताने वाला हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद आपको आपके आर्टिकल्स को ठीक करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी और हो सकता है वो गूगल के अंदर जल्दी से जल्दी रैंक भी कर जाए। ये सब कैसे होगा उसके लिए तो आपको वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा, पर उससे पहले मैं हमेशा की तरह एक बात बोलूंगा, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant चैनल में। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आपने आर्टिकल लिख लिया है तो उसके अंदर पैसिव वॉइस कैसी है, एक्टिव वॉइस कैसी है, उसके अंदर कुछ लाइंस हार्ड तो नहीं है जो बिल्कुल रीड ना करी जाए, क्योंकि गूगल इन चीज़ों को बहुत नोटिस करता है। अगर आपने आर्टिकल अच्छा लिखा है और इन पॉइंट्स को मिस कर दिया तो आप जितनी मर्जी कोशिश कर ले गूगल में आर्टिकल आपका कभी भी रैंक नहीं करेगा। अगर गलती से कर भी गया तो कुछ ही दिनों के अंदर वो एकदम से नीचे चला जाएगा या पीछे के पेजेस में चला जाएगा और आप उसे ढूंढते रह जाएंगे। अब मैं आपको सबसे पहले टूल के बारे में बताता हूँ। इस टूल का नाम है Hemingway App. ये वेबसाइट है, इसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा। बाय डिफॉल्ट इसके अंदर एक आर्टिकल लिखा हुआ है जिसमें आप राइट साइड में देखेंगे रीडेबिलिटी सिर्फ ग्रेड 6 दिखा रहा है, मतलब गुड। और आपको एक चीज का ध्यान रखना है, इसमें जो ग्रेड 6 आ रहा है आपको उसे 1 to 4 के बीच में करना है। अगर वो 4 से ज्यादा है तो it means okay okay है, गुड है, वो रीडेबिलिटी इतनी ज्यादा नहीं है। अगर आप 1 to 4 के बीच में करेंगे तो वो बहुत अच्छा होने वाला है। और यहाँ पे लिखा है शो मोर, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रीडिंग टाइम आ रहा है, लेटर्स, करेक्टर्स, सारी डिटेल्स आपको यहाँ से मिल जाएगी। इसको इन्होंने 5 पॉइंट में डिवाइड कर रखा है। आप देखेंगे जो कलर है सेम वही प्रॉब्लम्स यहाँ पे हाईलाइट हो रही है। सबसे पहला पॉइंट एडवर्ब का है, उसके बाद आप देखेंगे एक्टिव और पैसिव वॉइस जो मैंने अभी स्टार्टिंग में बताई थी, फ्रेजेस के बारे में है, हार्ड टू रीड है, वेरी हार्ड टू रीड है, ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। और उससे रिलेटेड आप देखेंगे यहाँ हाईलाइट भी हो रहा है। ये मैं सिर्फ इसका एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ, नहीं तो फ्रेंड्स यहाँ से आप इसे पूरा डिलीट कर सकते हैं और आपके पास ये पूरा एरिया आ गया और जो आपका आर्टिकल है उसे यहाँ पे आपने पेस्ट कर देना है जैसे अभी मैंने करा है। फॉर एग्जाम्पल ये आपका आर्टिकल है, अब ये हाईलाइट हो गए और आपको समझ आ गया कि आपके आर्टिकल में कहाँ कहाँ प्रॉब्लम है। यहाँ पे मैं इसे डिलीट कर रहा हूँ आपको समझाने के लिए, पर आपने उसे ठीक करना है। आप देखेंगे ग्रेड 6 से ग्रेड 5 हो गया। ठीक इसी तरह से आप चेक करते रहेंगे और उसको यहाँ से आप डिलीट करके उसके वर्ड्स को आप चेंज करेंगे। अभी तो मैं डिलीट कर रहा हूँ सिर्फ आपको समझाने के लिए, पर आपने डिलीट बिल्कुल भी नहीं करना। अब आप देखेंगे ग्रेड 4 आ गया, मतलब जितनी कम प्रॉब्लम आ रही है उतना ही ग्रेड मेरा अच्छा हो रहा है। तो इस चीज का आपने जरूर ध्यान रखना है। मैं फिर बता रहा हूँ फ्रेंड्स, आपने डिलीट कुछ भी नहीं करना। ग्रेड कम करने के चक्कर में मैंने डिलीट करके आपको दिखाया है कि ये टूल इस तरह से काम करता है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट टूल की तरफ।
हो सकता है फ्रेंड्स आपने ग्रामर में बहुत सारी मिस्टेक्स करी हो और आपको समझ नहीं आ रहा कि हम अपनी ग्रामर को कैसे ठीक करें। ग्रामरली के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, ये फ्री भी है पेड भी है। मैं आपको इसकी पूरी डिटेल्स बताऊंगा। अगर आपके पास पेड नहीं है तो उसको आप कैसे यूज़ करेंगे, अगर फ्री को यूज़ करना चाहते हैं तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने कुछ टाइम पहले ये वीडियो बनाया था, अगर आप इस वीडियो को देख लेंगे उसके अंदर जो मैंने वेबसाइट बताई है उस वेबसाइट को आप फ्री में साइन अप करके सारे टूल्स देख सकते हैं, बहुत ही चीप प्राइस में मिलेंगे। ये वो वेबसाइट है Group SEO Tool, जहां से आपको प्रीमियम जो टूल्स होते हैं वो काफ़ी चीप प्राइस में मिल जाएंगे। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फ्री में आप साइन अप कर सकते हैं, कुछ डिटेल्स फिल करनी है और उसके बाद आपके पास टूल्स की और प्राइस की लिस्ट आ जाएगी। आर्टिकल का ऑन पेज एसईओ करने के लिए आपका ग्रामर परफेक्ट होना चाहिए, उसके लिए ग्रामरली की एक्सटेंशन भी है और वेबसाइट भी है, आप किसी को भी यूज़ कर सकते हैं। आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना है, यहाँ पे न्यू लिखा हुआ है, आप चाहे तो इस पर क्लिक कर सकते हैं या फिर आपने अगर कोई टेक्स्ट को सेव करके रखा हुआ आर्टिकल को तो वो भी आप अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना टाइटल लिखेंगे आर्टिकल का जिसका आप ऑन पेज एसईओ अच्छा करना चाहते हैं और यहाँ पे आप अपना पूरा आर्टिकल लिखेंगे। अब यहाँ से आपको गोल सेट करना है। बाय डिफ़ॉल्ट इसने सारी चीज़ें सेट करी है, अगर आप अपने अकॉर्डिंगली चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो डन के ऊपर आप क्लिक करें। अब आप देखेंगे ये आपकी ग्रामर मिस्टेक ठीक करेगा, जिससे आपका ऑन पेज एसईओ बहुत अच्छे से हो जाए और आपका आर्टिकल गूगल में जल्दी से जल्दी रैंक करे। ऑलरेडी यहाँ पे अंडरलाइन दिख रही है और उसका यहाँ पे इसने ऑप्शंस दे रखी है, तो इसमें से आपको सिलेक्ट करना है या फिर सिंगल ऑप्शन है उसी पे आप क्लिक करेंगे। इससे आपकी ग्रामर ठीक हो जाएगी और आप देखेंगे साइड में जो ऑप्शंस आ रही थी उन सब पे टिक का साइन आ गया। अब यहाँ से आप अपने आर्टिकल को कॉपी करेंगे और उसके बाद अपने वर्डप्रेस या ब्लॉगर की पोस्ट में जाके उसे पेस्ट कर देंगे। इसकी गूगल क्रोम की एक्सटेंशन भी है, आप इसको भी यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसे मैं ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ। गूगल क्रोम की एक्सटेंशन और इसका लिंक ये भी मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है प्लेगरिज्म चेकर। बहुत सारे टूल्स आपको मिल जाएंगे, पर कितने ऐसे टूल्स हैं जिनमें काफ़ी लोग ट्रस्ट नहीं करते। आज मैं आपको एक टूल के बारे में बताऊंगा जो पर्सनली मैं खुद यूज़ करता हूं और उसका नाम है क्वीटेक्स्ट। ये आपको प्रीमियम भी मिल जाएगा और फ्री भी मिल जाएगा। यहाँ पे मैं एक आर्टिकल पेस्ट करूंगा और चेक प्लेगरिज्म के ऊपर क्लिक करूंगा। प्रो फीचर में आपको काफ़ी अच्छी एक्यूरेसी मिलेगी जो फ्री वर्जन में इतनी नहीं होगी, पर फ्री वर्जन भी अगर आप इनिशियली स्टार्ट करना चाहते हैं तो फ्री वर्जन से स्टार्ट कर सकते हैं। अब ये जो आर्टिकल है ये सारा मेरा 100% प्लेगराइज है, इसने मुझे यहाँ डिटेल बता दी। अगर आपने गूगल के अंदर अपने पोस्ट को रैंक कराना है, अपने आर्टिकल को रैंक कराना है, तो मैं यही प्रेफर करूँगा कि उसे 5% या उससे कम ही रखें। एक टाइम था 15-20% तक चल जाता था, पर कंपटीशन इतना होने की वजह से मैं रिकमेंड करूंगा कि आप 5% रखें या उससे कम। आप अपने आर्टिकल को चेक कर चुके हैं, ऑन पेज SEO देख चुके हैं, उसका ग्रामर मिस्टेक्स आपने ठीक कर दी और आपने प्लेगरिज्म चेकर को यूज़ करके चेक कर दिया कि आपका जो आर्टिकल है उसके अंदर कितनी परसेंटेज आ रही है और कितनी आनी चाहिए, मैंने आपको वो भी बता दी। अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपना आर्टिकल लिखना चाहते हो और आपके पास टॉपिक नहीं है, आपको आप कैसे सर्च करेंगे। उस टूल के ऊपर मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ, पर कुछ ना कुछ अपडेट आती रहती है तो इसलिए मैं आपको वो फिर से बताऊंगा। बाकी डिपेंड करता है, आप अपना कोई भी टूल यूज़ कर सकते हैं। उसका नाम है Answer The Public. इसमें आप देखेंगे इसे आप प्रो फीचर में भी जा सकते हैं, नहीं तो आप इसे फ्री में भी यूज़ कर सकते हैं। पहले जब मैंने वीडियो बनाया था उस समय कंट्री और लैंग्वेज दोनों ऑप्शन नहीं थी। अब यहाँ से आप अपनी कंट्री को सिलेक्ट कर सकते हैं। मेरे केस में मेरी जो कंट्री है वो इंडिया है। आप जिस कंट्री से भी बिलोंग करते हो उसको यहाँ से ज़रूर सिलेक्ट करें। और यहाँ पे आपको हिंदी लैंग्वेज नहीं मिलेगी तो इसलिए सर्च ना करें, इंग्लिश ही लैंग्वेज मिलेगी। और यहाँ पे आपको अपना कीवर्ड लिखना है। मैंने कीवर्ड रिसर्च लिखा और सर्च के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। अब गूगल के अंदर कौन कौन सी कैसी कैसी सर्चेज हो रही है ये पूरी उसकी रिपोर्ट देगा। आज की ये डेट दिखा रहा है और यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चंस, प्रेपोजिशंस, कंपैरिजन, अल्फाबेटिकल्स और रिलेटेड, आपको सारी ऑप्शंस यहाँ से मिल जाएगी। कह सकते हैं कि आपको काफ़ी अच्छे कीवर्ड्स मिल जाएंगे। आप उसको वहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, उसके ऊपर आर्टिकल लिख सकते हैं, नहीं तो एक अच्छी खासी लिस्ट बना के उन कीवर्ड्स को अपने आर्टिकल्स के अंदर ज़रूर ऐड करें। अब यहाँ पे आप नंबर्स देख रहे हैं, मुझे इसने कितनी सारी ऑप्शंस दे दी है। अगर मैं सीधा क्वेश्चन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास एक चार्ट आ जाएगा। How, can, will, why, which, what, इस तरह के आपके पास आ जाएंगे। आपने इसमें से किस तरह के कीवर्ड्स को सिलेक्ट करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। How to के ऊपर अगर आप लिख रहे हैं तो how to keyword research for YouTube, इस तरह की चीज़ें इंटरनेट पे सर्च हो रही है, इसने वही हमें निकाल के दी है। अब यहाँ से मैं प्रेपोजिशंस के ऊपर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ से अच्छा खासा मेरे को इसने चार्ट दे दिया। हर जगह आपको दो ऑप्शन मिलेगी, आप देखेंगे डेटा और विजुअलाइजेशन। ठीक वैसे ही यहाँ पे भी विजुअलाइजेशन और डेटा के ऊपर मैं क्लिक करूँगा, कीवर्ड्स को एक तरह से लिस्ट की तरह दिखाई देगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल रही है। इमेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से फ्रेंड्स ये इमेज की तरह दिखने लग जाएगा, जैसे अभी स्टार्टिंग में दिख रहा था। मैंने कंपैरिजन के ऊपर क्लिक करा तो यहाँ से आप देखेंगे अब आपको कंपैरिजन के ऊपर कीवर्ड्स मिल गए, जिसको आप इजीली यूज कर सकते हैं, अपने आर्टिकल में यूज कर सकते हैं। कीवर्ड रिसर्च एंड मैपिंग, इसके ऊपर आप अच्छा खासा आर्टिकल लिख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे आपको long tail keyword, short tail keyword, सारी यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और इस वेबसाइट का लिंक भी मैं नीचे आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये आज मैंने जो आपको टूल्स बताई है, वेबसाइट्स बताई है, ये सारी आपकी ऑन पेज SEO में बहुत हेल्प करेगी, जिससे आपका आर्टिकल गूगल में जल्दी से जल्दी रैंक करेगा। I hope आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।